नमस्कार दोस्तों, Anand Study Online चैनल में आप लोग का फिर से एक बार स्वागत है। तो bihar deled entrance exam 2024 जितने भी लोग दिए हैं, वो चाहे लड़के हैं चाहे लड़की हैं, आप अदर स्टेट से हैं, तो एक सबसे बड़ा नोटिस तो ये है कि आप लोग का आंसर की दे दिया गया। ठीक है, आंसर की दिया गया। आप लोग में से बहुत सारे लोग मिला लिए और कमेंट भी बहुत सारा आ रहा है कि मेरा 64 सही हुआ है, मेरा 74 नंबर सही है, मेरा 55 नंबर ही सही है, मेरा 50 नंबर आ रहा है, मेरा 90 नंबर आ रहा है, 100 नंबर आ रहा है। इस तरह का सभी तरह का कमेंट हम पढ़े हैं, उसका जवाब तो इस वीडियो में देंगे ही। और आपको हम बताने वाले हैं कि क्या इस आंसर की के तहत आपका जो है कट ऑफ में क्या प्रभाव पड़ेगा और नया कट ऑफ आप लोग का क्या बनेगा। तो जितने भी लोग bihar deled entrance exam 2024 दिए हैं, आइए जानते हैं क्या डिटेल है, क्योंकि आपको पता है कि मेरा वीडियो डिटेल में ही आता है। तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब, तीन चीज आपके हाथ में। आइए अब जानकारी आपको हम बताते हैं क्या क्या है। जैसा कि आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा, तीन क्वेश्चन भी आप लोग के मन में है, वो भी हम बताएंगे। सबसे पहला क्वेश्चन ये होगा आपका कि गवर्नमेंट कॉलेज किसको किसको मिलेगा, प्राइवेट कॉलेज किसको किसको मिलने वाला है, कैसे मिलेगा, और जिसको कुछ भी नहीं मिलेगा, मतलब कि ना प्राइवेट मिला ना सरकारी मिला, तो वो क्या करेगा, उसके लिए भी तो कुछ उपाय होगा, वो भी बताएंगे। उसके बाद बात करते हैं आपका न्यू कट ऑफ क्या जाने वाला, नया कट ऑफ आपका क्या होगा। मतलब कि जब आंसर की आ गया है तो मार्केट में बहुत सारा एनालिसिस हो गया है, यानी कि कितना नंबर कट ऑफ आप लोग का सरकारी कॉलेज का, प्राइवेट कॉलेज का जाने वाला है, ये भी चीज समझेंगे। और कितना आपका सीट है, आपको पता है लिमिट में सीट होता है बिहार डीएलएड के लिए। इस बार लगभग 30,700 सीट ही है, इसी में आप लोग का एडमिशन होना है। अब फॉर्म चाहे कितना भी गिर जाए उससे मतलब नहीं है, सीट तो इतना ही है और जो बच जाएंगे वो नेक्स्ट ईयर करेंगे डीएलएड। ठीक है, तो पुराना कट ऑफ जो था वो भी आपको हम समझाएंगे, उसका नया कट ऑफ जो बना है वो समझाएंगे। सबसे पहले आपको बता दें कि आप लोग का आंसर की आ गया है, आंसर की आ गया 21 मई को ही आ गया सुबह में। अब बात करते हैं कितने लोग आंसर की को देख भी नहीं पाए हैं क्योंकि उनका खुला नहीं है। मोबाइल पर खोलने का प्रयास कर रहे हैं, शायद हो सकता है नहीं खुल रहा होगा। मोबाइल पे ही डेस्कटॉप साइट आप कर लेते हैं तो खुल जाएगा, या लैपटॉप कंप्यूटर पे आप खोल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आपका वहां पर रजिस्ट्रेशन नंबर मांग रहा है, पासवर्ड मांग रहा है और डेट ऑफ एग्जाम मांग रहा है, उससे आपका पूरा आंसर की खुल जा रहा है। चलिए आंसर की आप लोग मिला लिए, कितना नंबर आपका सही हुआ नहीं हुआ वो आप नीचे कमेंट भी कर सकते हैं। रिजल्ट आपका कब तक दिया जाएगा, तो आपका जून में रिजल्ट आ जाने का संभावना है। जून 25 से लेके, मतलब 20 जून से लेकर के 25 जून के बीच में आप लोग का रिजल्ट भी दे दिया जाएगा। तो अब ध्यान दीजिएगा, हम बताएंगे आप लोग को कि क्या क्या इसका कट ऑफ हो सकता है और कैसे कैसे आपको गवर्नमेंट कॉलेज और प्राइवेट कॉलेज मिलेगा और कितना नंबर आप अगर लाए हैं तो आपके लिए अच्छा है कि गलत है। देखिए यहाँ पे बात करते हैं, पुराना कट ऑफ जो था वो आपका साइंस, आर्ट्स और कॉमर्स के लिए अलग अलग था, लेकिन इस बार कट ऑफ बढ़ने का चांस इसलिए है क्योंकि मैक्सिमम लोग को हम देख रहे हैं वो कमेंट कर रहे हैं, चाहे पोल भी हम किए यूट्यूब पे, वहां पे मैक्सिमम लोग मतलब 80 नंबर, 85 नंबर, 88 नंबर, 95 नंबर, 100 नंबर के करीब में बनाए हैं। मतलब जो पिछले बार जितने लोग नहीं बनाए उससे ज्यादा इस बार बनाए हैं। क्यों बनाए, इसका रीजन क्या है?
इतना ना फॉर्म गिरा, 6 लाख लगभग लोग एग्जाम को दिए हैं, 7 लाख लगभग फॉर्म गिरा था, तो कट ऑफ तो थोड़ा सा हाई जाएगा ही और पिछले बार के मुकाबले थोड़ा सा बढ़ेगा, लेकिन कितना बढ़ेगा उसको भी हम लोग जानेंगे, जो कि यहाँ पे आपको हम बताएंगे यहाँ पे, ठीक है। अब पिछला जो हम कट ऑफ बताया आपको नॉर्मल बताए थे, लेकिन जब स्टूडेंट का एनालिसिस देखे कि मैक्सिमम लोग ला रहे हैं, ऐसा नहीं है कि 55 नंबर नहीं लाने वाले लोग हैं, 60 नंबर नहीं आया है, आया है, 40 नंबर भी आया है, 35 नंबर भी आया है, लेकिन मैक्सिमम लोग जो है हाई स्कोर किए हैं, मतलब अच्छा बनाए हैं। क्वेश्चन ईजी था, आपको बताए थे, क्वेश्चन नॉर्मल था, ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन नहीं पूछा गया था। कारण है कि ज़्यादा लोग जो फॉर्म भरे ना, इस कारण से परिवर्तन आता है किसी भी एग्जाम में, कट ऑफ हाई जाने का संभावना बनता है, ठीक है। तो ये भी चीज़ समझिएगा। अब आइए आपका नया कट ऑफ ही सीधे आपको बताते हैं, जो कि आपको समझना चाहिए। New cut off after answer key, answer key के बाद आप लोग का कौन सा कट ऑफ बन रहा है देखिएगा। तो साइंस वाले के लिए बताएंगे, आर्ट्स वाले के लिए बताएंगे और कॉमर्स वाले के लिए बताएंगे और उर्दू वाले के लिए बताएंगे, ध्यान समझिएगा इसको। अच्छा, इससे पहले अगर आप मतलब मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़े हुए थे तो क्वेश्चन आपको अच्छा लगा होगा। आप अभी भी चाहते हैं नेक्स्ट ईयर आप डीएलएड करना चाहते हैं या आप अच्छे अच्छे जीके जैसे क्वेश्चन को पढ़ना चाहते हैं तो नीचे टेलीग्राम में मतलब नीचे कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया गया है, आप जा करके उसको आप अभी ज्वाइन कर लीजिए। मात्र 35 रुपया, 49 रुपया, 100 रुपया ऐसा ही फीस है, लेकिन जीके जीएस का ऐसा क्वेश्चन आपको कहीं देखने के लिए नहीं मिलेगा। आप जा करके उसको ज्वाइन कर सकते हैं। और जितना भी बिहार डीएलएड पे वीडियो बना हुआ है वो सब आपको हम देने वाले हैं, जो कि कोर्स में भी आपको मदद करने वाला है। ध्यान दीजिए यहाँ पे, ठीक है। तो जुड़े रहिएगा, सब्सक्राइब वगैरह करिएगा तो हर अच्छा चीज आपके पास सबसे पहले पहुंचता है। अब साइंस का अगर हम बात करते हैं, आर्ट्स का बात करते हैं, कॉमर्स का और उर्दू का, तो जनरल का देखिए साइंस में लगभग 87 से 92 तक जाने का संभावना है आपका कट ऑफ। जो ये हो जाएगा आपका, समझिए कि रियल कट ऑफ लगभग एनालिसिस के बाद बनाया जाने वाला ये वीडियो आपके लिए सही होगा, ठीक है। इसके पहले अगर बात करें कितना था, आपको हम बताए थे तो 80 से 85 बताए थे कि जनरल का साइंस में 80 से 85 जाने वाला है, लेकिन इस बार एनालिसिस कर करके मतलब लोगों का जो स्कोर है वो देख करके, अब देखिए कुछ लोग झूठ भी बोल देते हैं, 60 नंबर आया होगा बोल देंगे 90 नंबर, तो आप अपना भविष्य खराब कर रहे हैं, मेरा नहीं कर रहे हैं। हमको थोड़ी करना है डीएलएड। आप सही बताइएगा तो एनालिसिस भी सही जाता है, लोग को भी सही सूचना पहुंचता है। आपका आया है 55 नंबर, बता रहे हैं 95 नंबर, है ना, तो ऐसा नहीं करिए। मैक्सिमम लोग सही बताते हैं, लेकिन कुछ लोग होते हैं झूठ बोल देते हैं, मतलब कि मेरा नाम होगा कि हम 95 नंबर ले आए हैं, उससे कुछ फायदा होने वाला आपको नहीं है, ठीक है। एनालिसिस सही होगा तो आपके लिए भी फायदा होगा। चलिए यहाँ देखेंगे 87 नंबर से 92 नंबर तक आपका कट ऑफ जाएगा जनरल का। उसी में आर्ट्स का देखेंगे तो 70 से 75 नंबर आप लोग का, जबकि पिछले बार देखेंगे आर्ट्स में हम बताए थे 62 से 67, जो कि नॉर्मल, लेकिन स्कोर को देख करके बढ़ाना पड़ा है। 70 से 75 नंबर आप लोग का आर्ट्स में कट ऑफ जाएगा सरकारी कॉलेज के लिए, ये हम बता रहे हैं गवर्नमेंट कॉलेज के लिए आपका, प्राइवेट के लिए हम बताते हैं क्या कैसे होगा। ये गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा अगर आप इतना नंबर में आ रहे हैं तो, अगर आर्ट्स लिए हैं तो, कॉमर्स लिए हैं तो 62 से 67 नंबर भी अगर आपका आ रहा है तो आप आराम से यहाँ पे सरकारी कॉलेज के लिए एलिजिबल हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं हो रहा है। अब बात करते हैं EWS candidate का, तो 82 से लेकर 87 आपका जाने का संभावना है, 82 से लेकर के 87 आपका जाएगा, जबकि पिछले बार बताए थे हम -5, मतलब कि ये आपका 75 से लेकर के 80 बताए थे, लेकिन आपका 82 से 87 जाने का संभावना है। अगर आर्ट्स लिए हैं आप तो 65 से 70, साइंस वाले का कट ऑफ थोड़ा सा हाई जाता है, मैक्सिमम लोग भरते हैं, मैक्सिमम लोग साइंस करते हैं और क्वेश्चन भी ज़्यादा बनाते हैं तो थोड़ा सा कट ऑफ बढ़ता है। आर्ट्स वाले कम होते हैं, कट ऑफ भी कम, कॉमर्स वाले बिल्कुल ही कम होते हैं तो उनका कट ऑफ और कम जाता है। अब EWS का बात करते हैं तो 82 से 87 नंबर आप लोग का जाने का संभावना है और आर्ट्स में 65 से 70। और अब बात करते हैं कॉमर्स अगर आपका है तो 57 से 62 आप लोग का जाने का संभावना है और 5 नंबर का ऊंच नीच हम लेकर के चले ही हैं, इसमें 5 नंबर ऊपर नीचे होगा ही, हम आयोग नहीं है आपका, ठीक है, इसलिए। OBC का बात करते हैं तो 82 87 जाने वाला है और 65 से 70 आर्ट्स वाले के लिए OBC में और 57 से 62 कॉमर्स वाले में। अब BC और EBC category में 2-3 नंबर का ऊपर नीचे फर्क होगा, वो अलग चीज़ है, हम एक ही बता दिए OBC का, ठीक है। SC का अगर बात करते हैं 77 से लेकर 82 साइंस में जाएगा, 60 से 65 आर्ट्स में जाएगा और कॉमर्स में 47 से लेकर के 52 के बीच में आप लोग का कट ऑफ रहने वाला सरकारी कॉलेज के लिए, तो ध्यान रखिएगा, ठीक। अगर आपका इसमें आ रहा है नंबर तो कोई दिक्कत नहीं है, अच्छा है, बस हमसे जुड़े रहिएगा, और भी चीज़ आपको बताएंगे हम एक्स्ट्रा, ठीक है। सरकारी कॉलेज मिलने पर पैसा कम लगता है, बाकी कोई सुविधा आपको नहीं मिलता, क्लास वगैरह करना ही पड़ेगा आपको। प्राइवेट मिल जाएगा तो प्राइवेट वाले सोचेंगे कि मेरा तो कुछ है ही नहीं, मतलब मेरा भविष्य खराब है। डिग्री सेम है, कोई दिक्कत नहीं है, क्लास भी नहीं करना पड़ेगा प्राइवेट में, बस एक ही है कि पैसा थोड़ा सा ज़्यादा लग जाता है, थोड़ा सा नहीं 5 गुना पैसा, 6 गुना पैसा, 7 गुना पैसा ज़्यादा लग जाता है प्राइवेट में, बस। और सब सुविधा बहुत मिलता है। क्लास नहीं चाहते हैं नहीं करिए, मतलब 2 साल तक आपको टेंशन फ्री रहने का, वो तो हम बता चुके हैं, पहले वीडियो में बता चुके हैं, आप देख सकते हैं, बहुत डिटेल में बताया है कैसे कैसे क्या उसका जीवन होता है, क्या उसको करना पड़ता है, कैसे उसमें कितना सहूलियत कितना आराम आपको मिलता है, ठीक है, बता दिए हैं, आप लोग देखे होंगे अगर जुड़े होंगे तब। ST का जाएगा 72 से लेके 77, ये आपका साइंस में। आर्ट्स में जाएगा 55 से लेके 60 और 42 से 47 जाएगा, 5 नंबर ऊपर नीचे कॉमर्स में, मतलब 42 से लेकर 47 के बीच में ही रहेगा कॉमर्स में। तो ये आपका कट ऑफ जो हम बताए वो बताए एनालिसिस के तौर पर, यानी कि जितने लोग आप हाई स्कोर कर रहे हैं, 6 लाख फॉर्म गिर, मतलब 6 लाख लोग एग्जाम दिए हैं, तो अच्छा खासा यहाँ पर रिजल्ट देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। और सबको नहीं मिल पाएगा, ना प्राइवेट मिलेगा ना सरकारी मिलेगा, नेक्स्ट ईयर आप लोग को डीएलएड करना पड़ेगा, उसके लिए पढ़ना पड़ेगा। तो अभी जाकर के जुड़ जाइए मेरे टेलीग्राम चैनल से, उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में दे दिए हैं। बार बार आप लोग को हम बताते हैं इसलिए क्योंकि अच्छा क्वेश्चन अगर आप पढ़ लेते हैं तो सिर्फ डीएलएड ही नहीं, आप जनरल कंपटीशन में किसी भी एग्जाम में आपका GK GS Hindi current affair का क्वेश्चन नहीं छूटेगा। जितना कम फीस में हम दे रहे हैं उतना कहीं भी आपको नहीं मिलेगा। आप पढ़े होंगे तो जानते भी होंगे, मैक्सिमम लोग जुड़ चुके हैं, आप भी जाके जुड़ जाइए, लिंक नीचे दिया गया है, ठीक है। और बताना पड़ेगा नहीं, समझ गए? आइए आगे बढ़ते हैं। अब उर्दू जो लिए है उसको क्या करना पड़ेगा। उर्दू वाले के लिए जनरल के लिए 77 प्लस कट ऑफ जाने वाला है, लगभग 75 प्लस रख लीजिए आप, 75 या 70 नंबर प्लस ही आप लोग का जाने वाला है, 80 से ज्यादा नहीं जाएगा, ठीक है।
77, 75 से लेकर के 80 तक के बीच में आप लोग का कट ऑफ रहने वाला है, वो भी जनरल के लिए बताया। और अलग कैटेगरी के लिए -5 नंबर कर दीजिए, EWS के लिए -5 नंबर कर दीजिए, OBC के लिए -10 नंबर कर दीजिए, SC के लिए, और -15 नंबर कर दीजिए ST के लिए। उस अनुसार से उर्दू में आप अपने कैटेगरी वाइज आप देख सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया। अब पूछेंगे लड़की का, तो लड़की का हर एक कैटेगरी में आप मात्र 3-3 नंबर, 4-4 नंबर, 5-5 नंबर आप अपने से माइनस कर दीजिएगा, वो आपको समझ में आ जाएगा। देखिए अब हर किसी का कट ऑफ एकदम एक्यूरेट बताना तो संभव नहीं है, लेकिन हाँ एनालिसिस जब होता है, स्टूडेंट से बात करते हैं और पता चलता है कि अच्छा एग्जाम सबका गया है, तो समझ में आता है कि चलो कट ऑफ तो कुछ ऊपर नीचे होगा ही और ऊपर ही जाएगा, नीचे होने का संभावना कम दिख रहा है, ठीक है। ये चीज़ आपको बताया। तो और देखते हैं आगे, अब आप लोग का क्वेश्चन भी आ जाएगा जो इंपॉर्टेंट है। बाकी आपको पता है आपका एग्जाम एक महीना चला था, लगभग 7 लाख लोग फॉर्म भरे, 6 लाख लोग ने लगभग एग्जाम दिया। और कट ऑफ जो होता है साइंस का थोड़ा सा हाई जाता है, आर्ट्स वाले का नॉर्मल जाता है, कॉमर्स वाले का लो जाता है। ये बताया था, ये ओल्ड कट ऑफ था, देख लीजिए यहाँ पे लिखा भी हुआ ओल्ड कट ऑफ है ये, जो कि आपको हम चर्चा कर ही दिए थे। बाकी यहाँ पे ये जो नया कट ऑफ बना है वो आपका new cut off after answer key के लिए बनाया गया, जो कि आपको हम बता दिए। इसका आप देख लीजिएगा, इसमें मिलान कर लीजिएगा और जितना नंबर आपका आ रहा है नीचे कमेंट करिएगा, झूठ मत बोलिएगा, झूठ नहीं बताना है। झूठ बताते हैं आप लोग तो लगता है कि आप क्या हासिल कर लीजिएगा कमेंट में झूठ बता करके, दूसरों को परेशान करिएगा मात्र। आएगा 35 नंबर, बताइएगा 75 नंबर आया है। अब दूसरा टेंशन में है कि अब वो 75 ले आया, मेरा 45 क्यों आया, जबकि वो सही है, वो 35 ही लाया या 45 लाया, लेकिन बता दिया 75, अब उसको टेंशन है कि उसका 75 आया मेरा 45 आया। तो झूठ मत बोलिएगा, कमेंट में बताइएगा कितना कैसे आ रहा है, कहाँ से आप बिलोंग करते हैं, किस कैटेगरी से हैं, ताकि आपको इस कट ऑफ से मिलान भी कर लीजिएगा आप खुद। अब पूछिएगा मत कि मेरा होगा कि नहीं होगा, कट ऑफ से मिलान कर लीजिए, हो रहा है तो सरकारी मिल जाएगा, नहीं तो प्राइवेट भी मिलेगा। आप बात करते हैं गवर्नमेंट कॉलेज किसको मिलने वाला है, गवर्नमेंट कॉलेज किसको मिलेगा, तो जो कट ऑफ में आ रहा है, जो इस कट ऑफ में हम बताए हैं, इस कट ऑफ में अगर आप आ रहे हैं तो आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा। और आप 2 साल डीएलएड का आराम से सरकारी कॉलेज में रह करके, लेकिन 90% आपको अटेंडेंस बनाना पड़ेगा, कॉलेज जाना पड़ेगा, किताब खरीदना पड़ेगा, ड्रेस बनाना पड़ेगा, रेगुलर अटेंडेंस आपको बनाना पड़ेगा, सरकार के नज़र में रहना पड़ेगा, हर चीज़ आपको करना पड़ेगा। सरकारी कॉलेज मिलेगा तब, खेल नहीं है। गवर्नमेंट कॉलेज किसको मिलेगा, जो कट ऑफ में आ गया उसको मिल जाएगा, 2 साल का कोर्स वो कर भी लेगा, चलिए गुड, अच्छा है। प्राइवेट कॉलेज किसको किसको मिलेगा, प्राइवेट कॉलेज मिल रहा है यहाँ पे लगभग 45 से 50% मार्क्स अगर आपका आ रहा है, कितना, 45 से 50% मार्क्स अगर आपका आ रहा है। पिछले बार क्या हुआ था कि 40-45 था, लेकिन इस बार 45 से 50% या 55% भी आप रख लीजिए, ठीक है, इससे कम है तो मुश्किल है कि इस बार प्राइवेट कॉलेज भी आपको मिलेगा, क्योंकि सीट का संख्या आपको हम बता दिए 37,500 और 6 लाख कैंडिडेट। तो सरकारी कॉलेज हो या प्राइवेट कॉलेज हो, कोई भी खोजता है कि ऊपर से हम सेलेक्ट करें। ठीक है, हम मानते हैं सरकारी कॉलेज खोजेगा कि 90 प्लस वाले को हम सेलेक्ट करें, 80 प्लस वाले को सेलेक्ट करें, तो प्राइवेट क्या चाहेगा कि हम 35 वाले को सेलेक्ट कर ले, नहीं, वो भी खोजेगा कि 60 प्लस वाले आइए। अब फिर भी सीट खाली है तो 55 प्लस वाले आइए, फिर भी सीट खाली है तो 50 प्लस वाले आइए, सीट भर गया खत्म, 45 प्लस वाले का नहीं हो पाया। ये होता है रूल, ठीक है। तो उसमें अगर आप आ गए तो हो जाएगा। तो लगभग समझिएगा कि 45 से 50% अगर आपका है तो मार्क्स 45 से 50 जितना भी क्वेश्चन है उसका परसेंटेज निकाल लीजिए, उतना परसेंट अगर मार्क्स आपका है तो आप क्या होंगे कि आप किसी भी प्राइवेट कॉलेज के लिए एलिजिबल होंगे। अब किसी का होगा जानते हैं कितना नंबर, 70 से लेकर के 75 के बीच में होगा और उसको सरकारी कॉलेज नहीं मिलेगा। लेकिन अच्छा है कि प्राइवेट कॉलेज जो आप फर्स्ट चॉइस में दिए होंगे वो आपको मिल जाएगा। 65 नंबर है तो सेकेंड चॉइस में जो कॉलेज आप दिए हैं थर्ड में वो आपको मिल जाएगा। ये फायदा होता है नंबर हाईएस्ट होने का, मतलब नंबर किसी भी तरीका से हाई करने का प्रयास करिए आप लोग, ठीक है। ये चीज हो गया, समझ में आ गया। अब जिसको कुछ भी नहीं मिला है वो भगवान भरोसे रहेंगे नहीं, आप लोग को तैयारी करना। अगर नेक्स्ट ईयर डीएलएड करना है, क्योंकि आप ये सोच के छोड़ देंगे कि चलो नहीं हुआ तो फिर नहीं करते हैं, कंपटीशन बढ़ ही रहा है। अभी 6 लाख भरे हैं, अगले साल 8 लाख 10 लाख भी होने वाला, क्योंकि सरकारी नौकरी सबको चाहिए और टीचर का नौकरी लगभग ईजी लग रहा है जनरल कंपटीशन के मुकाबले, तो मैक्सिमम लोग इसमें अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान देना पड़ेगा कि आपको जिसको कुछ नहीं मिल रहा है वो फिर से डीएलएड का तैयारी करें, मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ करके रहे, है ना, सब्सक्रिप्शन ले लो उसका जा करके, ताकि क्वेश्चन हमेशा अपडेट रहे। और नेक्स्ट ईयर जो फॉर्म निकलेगा उसके बारे में डिटेल में हम जानकारी देने वाले हैं इस वीडियो में, कब निकलेगा कैसे निकलेगा। लेकिन सब्सक्राइब वगैरह कर लीजिएगा, तब हमसे जुड़ रहे रहिए, सब चीज आपको हम बताएंगे डीएलएड के बारे में, क्या कोर्स होता है। आप जब एडमिशन ले भी लेंगे ना कॉलेज में, सरकारी में प्राइवेट में, तो कोर्स में कौन सा किताब प्रयोग करना है, कैसे क्या सिलेबस होता है, वो सब चीज आपको बताएंगे, ठीक है। तो ये फायदा आपको मिलने वाला है। जिसका कुछ नहीं मिलेगा वो क्या करेगा, तो अगले साल के लिए तैयारी करेगा, यानी नेक्स्ट ईयर के लिए अच्छा प्रयास करेगा और डीएलएड या बीएड करेगा, जो भी मन करेगा उसका करेगा, कोई दिक्कत नहीं। कुछ लोग तो ऐसे भी डीएलएड भी फॉर्म भर दिए थे, इसका भी एग्जाम दे दिए, और बीएड का जो नया फॉर्म निकला उसको भी भर दिए, जिसमें हो जाएगा सरकारी कॉलेज मिल जाएगा उसमें ले लेंगे। वो पैसा लगता है, 1000-500 रुपया भरने में लगता है, लेकिन वो भरे हैं। कुछ ऐसे मेरे कॉन्टैक्ट में भी लोग हैं जो व्हाट्सएप पे मैसेज करते रहते हैं। अच्छा, ये व्हाट्सएप नंबर जो है इस पर भी आप अगर मैसेज करते हैं तो आपको लिंक मिल जाएगा एडमिशन का, ठीक है। डायरेक्ट नंबर पे भी पेमेंट कर देते हैं, 35 रुपया, 49 रुपया, 100 रुपया, जो उसमें लिंक में दिया होगा नंबर, इस नंबर पर नहीं, एक लिंक मिलेगा आपको व्हाट्सएप पे, तो उसमें भी आपका एडमिशन हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो वो प्रोसेस है, हर तरह से आप हमसे जुड़ सकते हैं, सब तरीका आपको हम बता देते हैं। तो आनंद स्टडी ऑनलाइन की तरफ से ओरिजिनल बात आपको बताया जाता है, जो कि बिहार डीएलएड 2024-26 सेशन के लिए बताया गया, और उम्मीद करते हैं आपको अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा। तो शेयर करिए लोगों में ताकि उनको भी समझ में आ जाए, और सब्सक्राइब ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो सबसे पहले पहुंच जाए, और डीएलएड का कोई भी नोटिफिकेशन आएगा सबसे पहले आपको हम बताएंगे। लाइक भी इस वीडियो को कर दीजिएगा। चलिए मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। उम्मीद करते हैं आपको आपका कट ऑफ भी समझ में आया होगा, और रिजल्ट के लिए तैयार रहिएगा। जून में, मतलब 20 से 25 जून के बीच में आप लोग का रिजल्ट भी दे दिया जाएगा, जिसके लिए आप तैयार रहिएगा, ठीक है। और बताइएगा रिजल्ट कैसा रहा, मतलब किस कॉलेज में आपका एडमिशन हुआ। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, तैयारी बेस्ट करते हैं। Thank you, जय हिंद।